नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो बात बताने वाली हूँ, वो सुनने के बाद आपको बहुत ज़्यादा बड़ा झटका लग सकता है। आपको ये भी लग सकता है कि मैं झूठ बोल रही हूँ। और गाइज़ मैं मान रही हूँ कि एक बार के लिए मैं झूठ बोल भी सकती हूँ, लेकिन मैं झूठ बोल सकती हूँ, लेकिन गाइज़ सबूत कभी झूठ नहीं बोलते हैं। तो आप वीडियो को एंड तक देखें, मैं आपको पूरे सबूत के साथ दिखाऊँगी कि एग्जैक्टली क्या चीज़ें हुई है और कैसे हुई है। और गाइज़ ये जो बात है, ये MR. INDIAN HACKER से जुड़ी हुई है, जो हमारे प्यारे दिलराज भाई है, उनसे जुड़ी हुई ये बात है। आप लोग गाइज़ देख पा रहे होंगे कि MR. INDIAN HACKER ने पिछले एक महीने से अपने चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो आगे चलकर कभी अपने चैनल पे कोई वीडियो डाल भी नहीं पाएँगे। यस गाइस, जो बंदा ज़िंदा ही नहीं है वो अपने चैनल पे वीडियो कैसे डालेगा? बिल्कुल सही सुना आपने गाइस, जो हमारे प्यारे MR. INDIAN HACKER दिलराज भाई है वो हम सब लोगों को छोड़कर जा चुके हैं। जब मुझे इस बात का पता चला था, मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं हुआ था, मेरे को झटका लगा भी ऐसे कैसे हो सकता है, इतने जवान इतने हट्टे कट्टे थे। बट गाइस जब मैंने उनकी लास्ट फोटोज और कुछ वीडियोस देखी तब मुझे पता चला कि ये बात बिल्कुल सच है और आपको वो सारी चीज़ें सबूत के साथ मैं इस वीडियो में बताऊंगी। गाइस मैं आपको बता दूं कि MR. INDIAN HACKER के जो टीम के बंदे हैं आजकल वो उनका चैनल देख रहे हैं और उन्होंने जो है उनके टीम के बंदों ने MR. INDIAN HACKER के चैनल पे एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था जिसमें उन्होंने लिखा था कि भाई हम क्या कोई वीडियो डालें जिसमें हम आपको बताएंगे कि हमारे चैनल पे वीडियो क्यों नहीं आ रही है। सो, बहुत सारे लोगों ने यस बोला था, तो मुझे लग रहा है कि MR. INDIAN HACKER के जितने भी टीम के बंदे हैं वो जल्द से जल्द एक वीडियो बनाएंगे अपने चैनल पे जिसमें वो आप लोगों को बताएंगे कि MR. INDIAN HACKER के साथ एग्जैक्टली क्या हुआ और कैसे कैसे सारी चीज़ें हुई। लेकिन वो लोग वीडियो कब तक डालेंगे मुझे इस चीज़ का नहीं पता है। मुझे ये बात पहले पता चल गई तो मैंने सोचा आप लोगों को पहले बता देती हूँ, इसलिए गाइज मैं तुरंत ये वीडियो बना दे रही हूँ। काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है मेरे लिए, बट गाइज मैं फिर भी ये वीडियो बना रही हूँ। मेरे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अभी एक हफ्ते पहले की बात है, एक हफ्ते भी नहीं, आप लगा लीजिए पाँच दिन पहले की बात है, मेरे पास मेरे एक फ्रेंड का कॉल आता है जो कि एक व्लॉगर है, वो राजस्थान में रहते हैं। तो उनका कॉल आया मेरे पास, उन्होंने मुझसे बोला कि भाई पायल, मेरे चैनल के तो हालात आजकल बहुत बुरे चल रहे हैं, जो भी व्लॉग डालता हूँ उस पर व्यूज़ ही नहीं आते हैं, मतलब मैं क्या करूँ कि मेरे चैनल पर व्यूज़ आए ज़्यादा, आप मुझे कुछ आइडिया दीजिए, कुछ बताइए। ये चीज़ उन्होंने मेरे से बोली। तो मैंने कहा कि आप डेली डेली व्लॉग डाल रहे हैं, अपनी डेली लाइफ दिखा रहे हैं, तो मेरे हिसाब से लोग बहुत ज़्यादा बोर हो गए हैं डेली व्लॉगिंग देखकर आपकी। तो आप ऐसा करिए कि किसी बड़े यूट्यूबर से मिलने जाइए, आप किसी बड़े यूट्यूबर के साथ कोलैब करेंगे ना तो आपके चैनल पे बहुत ज़्यादा व्यूज़ आएंगे। ऐसा मैंने अक्सर देखा है, बड़े यूट्यूबर से मिलने जाते हैं तो बहुत व्यूज़ आते हैं। तो भाई मैंने अपनी तरफ से उस यूट्यूबर को सलाह दी, उस व्लॉगर को, कि आप ऐसा करिए कि किसी जो राजस्थान में बड़े क्रिएटर हो आप उनसे मिलने चले जाइए। सो, मुझे राजस्थान के दो बड़े यूट्यूबर्स के बारे में पता था, पहले थे क्रेजी एक्स वाई जेड और दूसरे थे MR. INDIAN HACKER. सो मैंने उस बंदे को बोला अपने ब्लॉगर फ्रेंड को कि भाई तुम क्रेजी एक्स वाई जेड से मिलने मत जाना, क्योंकि मैंने ऐसा सुना है कि क्रेजी एक्स वाई जेड कभी भी किसी को वीडियो नहीं बना दे देते अपने साथ, वो मना कर देते कि भाई मेरे साथ मिलने की वीडियो मत बनाओ, मुझे ये सब चीज़ें पसंद नहीं है। तो मैंने उस ब्लॉगर को सामने से बोला कि आप ऐसा करिए, आप MR. INDIAN HACKER से मिलने जाइए। मैंने देखा है बहुत सारी वीडियोज़ में कि जो भी लोग MR. INDIAN HACKER से मिलने जाते हैं वो बहुत अच्छे से उनसे मिलते हैं, बहुत प्यार से मिलते हैं, अपने साथ वीडियो भी बनवाते हैं।
तो आपकी वीडियो ज़रूर वायरल होगी। आप थोड़ी देर उनसे मिलके या उनका इंटरव्यू करके किसी भी तरीके से अपने चैनल पे एक वीडियो डालिए तो आपकी वीडियो ज़रूर वायरल होगी। तो वो जो मेरे ब्लॉगर फ्रेंड थे, उन्होंने बोला कि ठीक है, मैं MR. INDIAN HACKER से मिलने जाऊँगा। वो अजमेर में ही रहते हैं, हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं है, बट मैं मिलने जाऊँगा उनसे, ठीक है। सो गाइज़ ये सारी बातें हुई। तो अभी तीन दिन पहले जो है वो मेरे ब्लॉगर जो दोस्त थे वो गए थे MR. INDIAN HACKER से मिलने उनके अजमेर वाले स्टूडियो पे। तो जब वो उनके स्टूडियो पे गए तो वहाँ जाने के बाद वहाँ पे उनको MR. INDIAN HACKER नहीं मिले। वहाँ पे MR. INDIAN HACKER के जितने भी टीम के बंदे थे वो सारे टीम के बंदे वहाँ पे मौजूद थे। तो जो मेरे फ्रेंड थे उन्होंने उनके टीम के मेंबर से पूछा कि भाई मेरे को MR. INDIAN HACKER से मिलवा दो, मेरे को उनसे मिलना है, उनके साथ छोटी सी वीडियो बनानी है, आप प्लीज़ एक बार मेरे की उनसे बात करवा दो, उनसे मिलवा दो। इतना बोला मेरे ब्लॉगर फ्रेंड ने। तो जो MR. INDIAN HACKER के टीम के बंदे थे उसमें से एक बंदा काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गया, उसकी आंखों में उसी टाइम आंसू आने लग गए। एंड उस टीम के बंदे ने बोला कि भाई आप MR. INDIAN HACKER से कैसे मिल सकते हैं, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। ये चीज़ उसने बताई आ, मेरे फ्रेंड को। और जब ये चीज़ उसने सुनी ना तो उसके पैरों तले भी ज़मीन खिसक गई, उसे लगा उसके साथ कोई प्रैंक हो रहा है। बट उन्होंने बताया, जितने भी उनकी टीम के बंदे थे उन्होंने बताया कि नहीं ये कोई प्रैंक नहीं है, सच में MR. INDIAN HACKER नहीं रहे हैं। एक्चुअली हुआ ये था कि MR. INDIAN HACKER की नाक की सर्जरी होने वाली थी। यस गाइस, MR. INDIAN HACKER की जो नाक की सर्जरी है वो होने वाली थी। आपको पता ही है नाक कितना ज़्यादा सेंसिटिव मामला है, अगर थोड़ा बहुत भी गड़बड़ होता है तो डेफिनेटली हम सांस नहीं ले पाएंगे, और अगर हम सांस नहीं ले पाएंगे तो फिर हम जिंदा कैसे रहेंगे। तो इसीलिए उनका काफ़ी ज़्यादा एक क्रिटिकल सर्जरी होने वाला था MR. INDIAN HACKER का, उनके नाक की सर्जरी होने वाली थी। तो उन्होंने जो है पूरी तैयारी कर ली थी, उनसे पहले ही फॉर्म भरवा लिया गया था कि अगर आपकी जान नहीं बच पाती है तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। हॉस्पिटल में उनसे फॉर्म भरवा लिया गया था, तो सब कुछ हो चुका था। जब ये सर्जरी हुई तो भाई उन्होंने अपने मन में यही सोचा था कि ये सर्जरी सक्सेसफुल होगी। वो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ सर्जरी करवा रहे थे हॉस्पिटल में। बट गाइस आपको बता दूं कि उसी सर्जरी के दौरान, क्योंकि ये सर्जरी सक्सेसफुल नहीं हो पाई उनकी नाक की, जिसकी वजह से इस सर्जरी के दौरान ही MR. INDIAN HACKER की मौत हो गई। गाइज यस, वो हम सब लोगों को छोड़कर चले गए क्योंकि उनकी जो नाक की सर्जरी थी वो बहुत ही बुरी तरीके से अनसक्सेसफुल हो गई।
और ये बात बिल्कुल सच है। और मुझे खुद भरोसा नहीं हुआ था, मुझे स्टार्टिंग में लगा था कि ये सब प्रैंक होगा, बट जब मैंने उनकी वीडियो देखी लास्ट वाली, सो मुझे भरोसा हो गया कि ये बिल्कुल सच है। ओके गाइस, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जितनी भी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई है, इस तरीके की काफ़ी ज़्यादा वीडियोस अभी के टाइम पे आपको यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगी। बहुत सारे लोग वीडियोस बना के बोल रहे हैं कि भाई MR. INDIAN HACKER नहीं रहे, MR. INDIAN HACKER की नाक की सर्जरी हुई थी और वही वीडियो दिखा रहे हैं जो अभी मैंने आपको दिखाई। तो ऐसे बहुत सारे लोग वीडियोस बना के डाल दे रहे हैं, झूठी मोटी थंबनेल लगा रहे हैं, झूठे मोटे टाइटल डाल रहे हैं MR. INDIAN HACKER Is No More. सो ऐसे जितने भी लोग हैं ये बिल्कुल फेक वीडियोस बना रहे हैं। येस गाइस, ये सारी की सारी वीडियोस बिल्कुल झूठी है, आप इन पर बिल्कुल भरोसा ना करें। इन लोगों को कुछ भी नहीं पता है कि क्या हुआ है क्या नहीं। बस एक महीने से MR. INDIAN HACKER ने वीडियो नहीं डाला तो ये अपनी मर्जी से कुछ भी बके जा रहे हैं कि MR. INDIAN HACKER तो है ही नहीं जिंदा, तो वीडियो कहाँ से डालेंगे। तो ये सब बिल्कुल झूठ है। MR. INDIAN HACKER ने स्टार्टिंग के दिनों में वीडियो इसलिए नहीं डाली थी दो हफ्तों तक, क्योंकि उनका इसलिए नहीं डाल पाए थे क्योंकि उनके परिवार में किसी की डेथ हो गई थी, उनके रिश्तेदार में किसी की डेथ हो गई थी, इसलिए वो वीडियो नहीं डाल पाए थे। और अभी वो वीडियो नहीं डाल रहे क्योंकि वो लोग कहीं बाहर गए हुए हैं, हरिद्वार में वो लोग कहीं घूमने फिरने गए, गए हुए हैं ट्रैवल करने के लिए, उनके सारे टीम मेंबर और खुद MR. INDIAN HACKER भी, तो इसलिए वो वीडियो नहीं डाल रहे। तो जितने भी लोग ये वीडियो बना रहे हैं कि वो जिंदा नहीं है, वो बिल्कुल ही झूठ बोल रहे हैं। आप उनकी बातों पे भरोसा ना करें, इनके पास खुद कुछ सबूत नहीं है और ये ऐसे झूठ मूठ का किसी के बारे में भी बोल रहे हैं। तो मैं बोलना चाहूंगी कि प्लीज ऐसे वीडियो मत बनाएं, जब तक आपको किसी के बारे में नहीं पता तो ऐसे उल्टा सीधा ना बोले एंड पूरी जांच पड़ताल करके ही कुछ बोले किसी के बारे में, ऐसे फालतू बोलने से कोई मतलब है नहीं। सो गाइज, मैं बस यही बोलूंगी ऐसे किसी की बातों पे भरोसा ना करें एंड MR. INDIAN HACKER बिल्कुल सही सलामत है, वो आगे आने वाले टाइम पे भी हमें ऐसे ही एंटरटेन करते रहेंगे। और उनकी वीडियोस बहुत अच्छी लगती है मुझे, खासकर उनके बोलने का तरीका बहुत अच्छा लगता है, जितने ज़्यादा वो उत्साह से बोलते हैं तो I really like it. And उनकी इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोस हमें आगे आने को भी, आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। सो बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ guys, thank you so much.